तेजस्वी यादव ने नीतीश सरकार पर बोला हमला, खुद के शपथ ग्रहण से पहले इस्तीफे की मांग को बताया हास्यास्पद। अख्तरुल ईमान के हिंदुस्तान नहीं बोलकर भारत कहने पर खड़ा हुआ बखेड़ा, बीजेपी ने अख्तरुल को दी पाकिस्तान जाने की सलाह। किरोसिन तेल डालकर युवती को जलाने का मामला, आक्रोशित लोगों ने कटरा प्रखंड में निकाला कैंडल मार्च। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति और आप देख रहे हैं BiharNews. विधानसभा में शपथ लेने के बाद तेजस्वी यादव ने नीतीश सरकार पर एक बार फिर से हमला बोला। तेजस्वी ने कहा कि एक घोटाले के आरोपी से इस्तीफा ले लिया गया तो दूसरे आरोपी को शिक्षा मंत्री का जिम्मा दे दिया गया। मौके पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार पर तंज कसते हुए कहा कि ऐसा पहली बार हुआ है कि तीसरे नंबर की पार्टी से कोई मुख्यमंत्री बना है। वहीं उन्होंने एनडीए सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि उनके शपथ ग्रहण के पहले ही उनसे इस्तीफे की मांग की गई, जो हास्यास्पद है।
तो उनको बयानबाजी के लिए वो कुछ भी स्टेटमेंट दे दें, वो सब जानते हैं। तो लेकिन नीतीश कुमार की कोई जिम्मेदारी होगी कि नहीं होगी बिहार के मुख्यमंत्री की? उनकी जवाबदेही है कि नहीं है जनता के प्रति? जोर जबरदस्ती जैसे तैसे जो भी बने हों, अब लेकिन बन गए हैं तो जवाब तो देना उनका फर्ज बनता है। और ये तो अद्भुत है, आज हमारा शपथ है, शपथ से पहले इस्तीफा मांग रहे थे। देश में पहली ऐसी घटना है जहां विपक्ष से इस्तीफा मांगा जा रहा है। इससे ज्यादा हास्यास्पद और क्या हो सकता है?
बिहार में नई सरकार के गठन के बाद 23 नवंबर से पहला विधानसभा सत्र शुरू हुआ। पहले दिन विधानसभा में गहमा गहमी का माहौल रहा। ओवैसी की पार्टी AIMIM के विधायक अख्तरुल ईमान के शपथ पत्र पढ़ने को लेकर राजनीतिक बखेड़ा शुरू हो गया। उन्होंने शपथ के दौरान हिंदुस्तान नहीं बोलकर भारत कहा और शपथ लेने से पहले आसन से संशोधन करने की बात कही। इसके बाद बीजेपी ने हिंदुस्तान नाम से शपथ नहीं लेने वालों को पाकिस्तान जाने की सलाह दे डाली। हालांकि बीजेपी के जो विधायक पाकिस्तान भेजने की बात कह रहे हैं, उन्होंने खुद भी भारत नाम से ही शपथ लिया था।
इधर देखिए, इधर इधर सामने देखिए।
लिखा हुआ तो क्या मुनासिब होगा भारत बोले या हिंदुस्तान? परंपरा नहीं तो कोई भारत बोले। मैंने तो कहा भाई हिंदुस्तान से मोहब्बत है बेपनाह, भारत से प्रेम भी बहुत है, इंडिया से लव भी।
लेकिन हिंदुस्तान कहने से हिंदू का बोध होता है क्या?
नहीं तो ये है
हिंदुस्तान कहने से हिंदू राष्ट्र का बोध होता है क्या?
नहीं, हिंदुस्तान राष्ट्रबोध का नहीं होता है। मैंने कहा कि संवैधानिक तौर पर चूंकि भारत का प्रयोग ज्यादा हो रहा है।
मुजफ्फरपुर में वैशाली की बेटी गुलनाज के साथ हुए वारदात को लेकर आक्रोशित लोगों ने कटरा प्रखंड में मुआवजे की मांग सहित गुलनाज को न्याय दिलाने के लिए कैंडल मार्च निकाला।
इस दौरान छात्र राजद के कटरा प्रखंड अध्यक्ष मोहम्मद फैसल ने गुलनाज के परिजनों को 25 लाख रुपए देने और एक सरकारी नौकरी की भी मांग की। बता दें कि वैशाली में छेड़खानी का विरोध करने पर दबंगों ने किरोसिन तेल डालकर गुलनाज को जिंदा जला दिया था, जिसको लेकर लोगों में आक्रोश पनप रहा है।
गुलनाज हम शर्मिंदा है, गुलनाज के माँ को। वैशाली की बेटी गुलनाज के साथ दरिंदगों ने दरिंदगी करके और उसको जलाने का काम किया और उसको मारने का काम किया। उसके विरोध में आज हमारे तमाम साथी युवा साथियों ने खानपुर से लेकर के हथौड़ी तक कैंडल मार्च निकालने का काम किया। हम लोगों का मुख्य मांग है कि वैशाली की बेटी गुलनाज के परिवार को कम से कम 25 लाख रुपए मुआवजा दिया जाए और उसके अलावा उसके माँ या उसके परिवार में किसी एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी दिया जाए।
कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को अक्षय नवमी पर गंगा स्नान करने के साथ आंवला के पेड़ की पूजा अर्चना और आंवला का सेवन करने का विधान है, जिसको लेकर पटना सिटी के भद्रघाट पर व्रती महिलाएं गंगा स्नान करने के बाद विधि विधान के साथ पूजा अर्चना करते हुए देखी गई। बताया जाता है कि पुत्र की प्राप्ति के लिए इस नवमी पूजन का विशेष महत्व है। इस दिन आंवले के वृक्ष की पूजा अर्चना कर दान पुण्य करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है।
अक्षनवमी व्रत जो ये लोग आए हुए हैं, जो भी व्रत हो रहा है, जो दान जो किया जाता है वह क्षय नहीं होता है या क्षय नहीं होता है, वो क्षय रह जाता है। इसलिए इसका अक्षनवमी नाम पड़ा। विष्णु भगवान का मेन इसमें पूजा होता है। भगवान विष्णु का, श्री कृष्ण का ध्यान करते हुए धनंजय नाम का, कृष्ण नाम का आज भी स्वर्गलोक में विराजमान है।
छठ पूजा समिति सूरजपुर के प्रांगण में मशहूर व्यंग्यकार और हास्य लेखक हरीश शंकर परसाई द्वारा लिखित और विजय आनंद द्वारा निर्देशित नाटक सदाचार का ताबीज का मंचन पुण्यार्क कला निकेतन पंडारक के कलाकारों ने किया। इस नाटक में सामाजिक जीवन में व्याप्त और वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य में बढ़ते भ्रष्टाचार पर करारा व्यंग्य किया गया। नाटक में हास्यपुट को डालकर वर्तमान समसामयिक करप्शन को बेहतरीन ढंग से स्थानीय कलाकारों ने प्रस्तुत किया। कांग्रेस के विधायकों ने विधानसभा परिसर में जमकर हंगामा किया। बता दें कि सभी विधायक गुलनाज को इंसाफ दिलाने की मांग कर रहे थे। सभी के हाथों में तख्तियां थी, जिसको लेकर विधायक प्रदर्शन कर रहे थे। इस दौरान कांग्रेस विधायक ने नीतीश सरकार को महिला विरोधी भी बताया। यही नहीं, मौके पर नीतीश सरकार शर्म करो के नारे भी लगाए गए।
लोग पूछ रहे थे कि ओथ नहीं लिए, अरे जब सर्टिफिकेट मिल गया तो हम लोग जनता ने विधायक चुना।
का इंतजार नहीं हो सकता, इसलिए इसका विरोध करेंगे और जब तक महिलाओं का सम्मान नहीं होगा तब तक ये सरकार को चलने नहीं।
अक्षय नवमी के मौके पर बिहार शरीफ के विभिन्न मोहल्लों में महिलाओं ने आंवला वृक्ष की पूजा अर्चना कर कुष्मांड यानी भुआ का दान किया। ऐसी मान्यता है कि इस कार्तिक नवमी के दिन आंवला वृक्ष का पूजन कर कथा सुनकर दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। इसलिए खासकर कार्तिक स्नान करने वाली महिलाएं इस व्रत को करती हैं। कई जगहों पर इस दिन आंवला वृक्ष के नीचे खाना बनाया जाता है और उसी को प्रसाद के रूप में सभी ग्रहण भी करते हैं।
करने के लिए आए हैं कुष्मांड दान करने के लिए।
जी। क्यों किया जाता है इस?
इससे फल की प्राप्ति होती है, 6 फल की प्राप्ति होती है आज के दिन कुष्मांड दान करने से।
नवमी का दिन है, आंवला वृक्ष का पूजन किया जाता है, कुष्मांड दान इसमें होता है, अक्षय पुण्य प्राप्ति होता है।
मुजफ्फरपुर जिले के अहियापुर थाना क्षेत्र के नेउरा से जमालाबाद जाने वाली सड़क के बीचों बीच बाइक सवार दो बदमाशों ने केला व्यवसायी से 2,96,000 रुपए लूट लिए। वहीं घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची अहियापुर थाना की पुलिस टीम ने मामले की जानकारी ली। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की छानबीन कर रही है।
यार
क्लियर बताओ ना।
वहाँ से
निकले हैं बैंक में पता करने के लिए, कौन सी करने के लिए निकले थे घर से?
कहाँ?
उधर
इधर आए थे सुबह
बात करें अरवल की तो अक्षय नवमी को लेकर जिले के विभिन्न गांवों में आंवला के वृक्ष की पूजा की गई। इस दौरान महिलाएं आंवला के वृक्ष के नीचे बैठकर भगवान की पूजा अर्चना की। बताते चले कि अक्षय नवमी के दिन स्नान, पूजन, तर्पण और अन्न आदि दान से अक्षय फल की प्राप्ति होती है। इस दिन महिलाएं आंवला के पेड़ के नीचे बैठकर संतान की प्राप्ति व उसकी रक्षा के लिए पूजा करती हैं।
नवमी व्रत इसीलिए मनाया गया है कि नवमी तिथि दिन चंद्रवास के दिन यह पूजा भगवान विष्णु के आंवला वृक्ष के निकट होता है और यह पूजा करने से हर पापों का छुटकारा प्राप्त होता है। यह पूजा सर्वविधि पूर्वक से भगवान विष्णु लक्ष्मी का पूजा साथ में ही होता है और इसको कुष्मांड दान करने से यह फल प्राप्त होता है।
मधुबनी के शाहपुर पंचायत के शिवनगर गांव में चंदर राम के घर में आग लगने से 3 घर सहित लाखों रुपए की संपत्ति जलकर राख हो गई। बताया जा रहा है कि मवेशी के घर में अलाव जल रहा था, जिसके चिंगारी से आग लग गई। अगलगी की घटना में अनाज, कपड़े, लकड़ी के सामान, कागजात समेत अन्य चीजें जलकर स्वाहा हो गई। ग्रामीणों ने तुरंत सामाजिक स्तर पर मोटर चलाकर आग पर काबू पाया।
इस वक्त की खबरों में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, लेकिन देखते रहिए BiharNews. नमस्कार।